नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। फिर दर्शकों और मित्रों, साथियों, यत ब्रह्मांडे तत् पिंडे, जो पिंड में है वही ब्रह्मांड में है और जो ब्रह्मांड में है वो पिंड में है। ब्रह्मांड की सारी शक्तियां पहले से हमारे साथ है। वो हम ही हैं जो हम हमारे साथ नहीं है। वो हम ही हैं जो अपनी आंखों पर हाथ रख लेते हैं और फिर रोते हैं कि अंधेरा नहीं है। वास्तव में इन शक्तियों का अनुभव करना है तो जाइए भीतर की यात्रा पर, झांकिए अपने भीतर में। और झांके कैसे? तो ऐसे ही सदगुरु की तलाश करिए जो भीतर की पगडंडियों पे चलना आपको सिखाएगा। ओम नमो नारायण। विषय अब आपके सामने है और विषय है कि अगस्त का महीना बारह राशियों के लिए कैसा रहेगा। ग्रह नक्षत्र की गणनाओं के अनुसार अगस्त के महीने में बारह राशियों को खुशियां मिलेगी, अपनों का साथ मिलेगा, व्यापार में सफलता मिलेगी, नौकरी में अनुकूलता आएगी, शिक्षा में लाभ मिलेगा, स्वास्थ्य कैसा रहेगा और परिवार के लोग साथ खड़े रहेंगे या परिवार की वजह से परेशानी आएगी। इन सब का लेखा जोखा लेकर मैं आपके सामने आपके YouTube के चैनल यानी Gurumantra With Daati Maharaj पर उपस्थित हूं। मित्रों और साथियों, क्या प्रभाव रहेगा नक्षत्र गणनाओं का अगस्त के महीने में? और अगस्त में शनि अमावस्या का पावन पर्व भी है। तो राशिफल पे आऊं उससे पहले कुछ चीजें जिनकी जानकारी आपको रहनी चाहिए कि अगस्त के महीने में कब कब किन किन ग्रहों का राशि परिवर्तन हो रहा है। अगस्त में सत्रह अगस्त को सूर्यदेव प्रातः सात बजकर तेईस मिनट पर कर्क राशि से सिंह राशि में प्रवेश करेंगे। दस अगस्त को रात्रि नौ बजकर दस मिनट में मंगलदेव स्वराशि मेष से वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे और वृषभ राशि के स्वामी शुक्र है। बुधदेव बीस अगस्त को रात्रि दो बजकर पांच मिनट पर सिंह राशि से कन्या राशि यानी स्वयं की राशि में प्रवेश करेंगे। बृहस्पति देव पूरे महीने स्वराशि मीन में रहेंगे वक्री अवस्था में। शुक्रदेव सात अगस्त को प्रातः पांच बजकर बीस मिनट पर मिथुन राशि से कर्क राशि में प्रवेश करेंगे और इकतीस अगस्त तक इकतीस अगस्त तक सिंह राशि में कर्क राशि में रहेंगे और इकतीस अगस्त को ये सिंह राशि में प्रवेश कर जाएंगे। शनिदेव वक्री अवस्था में स्वराशि मकर में विराजमान रहेंगे। राहुदेव मेष राशि और केतुदेव तुला राशि में संचरण करेंगे। ये माह के प्रारंभ की ग्रह स्थितियां हैं। पूरे महीने में कब कौन सा ग्रह बदल रहा है ये रहेगा। प्रिय दर्शकों और मित्रों साथियों, ये जो राशिफल है आपके नाम राशि आपकी चंद्र राशि पर आधारित है, लेकिन लगन से वंचित नहीं है। लगन को ध्यान में रखा है मैंने, ग्रह योगायोग को ध्यान में रखा है, ग्रहों की युतियों को ध्यान में रखा है और ग्रह दृष्टि का भी मैंने पूर्ण ध्यान रखा। तो आप किसी भी एंगल से देखेंगे ना, आप अपने अपने लगन से देखेंगे तो भी बहुत कुछ मिलेगा और अपनी राशि से देखेंगे तो और अच्छा रहेगा। मित्रों और साथियों, राशिफल नाम राशि चंद्र राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए और बच्चों के लिए। ये राशिफल सबके लिए है। तो मित्रों, अब मैं बात करूंगा वृषभ राशि के लिए अगस्त का महीना कैसा रहेगा। जो विभिन्न ग्रह नक्षत्रों का विभिन्न राशियों में संचरण है वो वृषभ राशि पर कैसा प्रभाव डालेगा, जानते हैं इन सारे ग्रह योगायोगों को। सबसे पहले वृषभ राशि की राशि अधिपति की बात। वृषभ राशि की राशि अधिपति शुक्रदेव है और वृषभ राशि वालों के लिए शुक्रदेव लग्नेश और षष्ठेश होकर माह के प्रारंभ में धन भाव मिथुन राशि से संचरण करेंगे। सात अगस्त के बाद शुक्रदेव तीसरे भाव कर्क राशि में संचरण करेंगे। आर्थिक दृष्टिकोण से इस माह शुक्रदेव की स्थिति आपके लिए अनुकूल बनी हुई है। धन को लेकर जो चिंताएं हैं, जो परेशानियां हैं, जो कष्ट है, उसमें कमी आएगी और धन प्राप्ति के अच्छे अवसर आपके सामने रहेंगे। आपकी मेहनत, आपके परिश्रम, आपके संघर्ष का लाभ मिलेगा। लेकिन ध्यान रखना मित्रों, मैं आपका अपना हूं, दिल की बात कहता हूं, कोई भी निर्णय सूर्यास्त के बाद मत लीजिए। अब सभ्य भाषा में इसलिए कह रहा हूं, सूर्यास्त के बाद यदि आप नशे की हालत में ये निर्णय लेंगे तो आपके लिए नुकसानदायक हो सकते हैं। तो हो सके तो इस महीने, क्योंकि धन देने के लिए शुक्रदेव तैयार है, नशा नहीं करे तो और अच्छा लाभ। मीडिया यानी फिल्म इंडस्ट्री, कला का क्षेत्र, इंटीरियर डिजाइनिंग, फैशन डिजाइन, इस सब में यदि आप काम करते हैं या आपकी नौकरी है या आप कलाकार हैं, आप एक्टर हैं या कुछ भी इस एरिया में काम करते हैं, सफलता अच्छी मिलेगी आपको और आपके अपने पारिवारिक सदस्यों का सहयोग भी मिलेगा, जिससे आप खुद अपने बिजनेस को आगे बढ़ने के लिए प्रेरित कर पाएंगे। परंतु सात अगस्त के बाद मेहनत और परिश्रम और संघर्ष में बढ़ोतरी होगी। स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, विद्यार्थियों पर शुक्रदेव की कृपा रहेगी, लेकिन जो भी सफलता आपको मिलेगी उसमें परिश्रम और मेहनत का हाथ ज्यादा रहेगा। वृषभ राशि वालों के लिए सूर्यदेव चतुर्थ भाव के स्वामी होकर तीसरे भाव कर्क राशि में विराजमान है। सूर्य के अपने से बारहवें स्थान होने के कारण कार्य में मेहनत और परिश्रम और संघर्ष है। मेहनत ज्यादा है, खर्चा ज्यादा है, लाभ कम है। लेकिन सत्रह अगस्त के बाद सूर्य अपनी स्वराशि सिंह में चतुर्थ भाव से बुध के साथ संचरण करेंगे। बुध आदित्य योग भी बनेगा। कारोबार के मसलों को लेकर आप अधिक उत्सुक रहेंगे, आप में उत्साह रहेगा, आप में एक, एक, एक जुनून रहेगा अपने कामों के प्रति। हर कार्य को समझते हुए अपनी कार्य क्षमता में सुधार करने का प्रयास करेंगे और अपने लक्ष्य प्राप्ति के लिए निरंतर प्रयास करेंगे और आपको अपने कैरियर और कारोबार और नौकरी में अच्छा लाभ मिलेगा। बीस अगस्त को बुधदेव स्वराशि कन्या और कन्या राशि में बुधदेव बहुत अद्भुत, क्योंकि मूल त्रिकोण राशि है और पंचम भाव से संचरण करेंगे। इस समय आपकी सोचने, समझने और विश्लेषण करने और व्यवसाय की क्षमता को बढ़ाने में आपकी जो सोच है वो बड़ी प्रबल रहेगी, जिससे, जिसकी वजह से आप अपनी राह में आ रही हर चुनौती का डटकर मुकाबला करेंगे और अपॉर्चुनिटी को अपने पक्ष में कर लेंगे। विद्यार्थी अपनी शिक्षा के प्रति अधिक केंद्रित दिखाई देंगे, साथ ही उनमें नई नई चीजों को सीखने की जिज्ञासा और उनकी समझने की शक्ति का भी विकास होगा। मंगल आपके लिए द्वादश और सप्तम भाव के मालिक है। माह के आरंभ में मंगलदेव राहुदेव के साथ अपनी मूल त्रिकोण राशि मेष में बारहवें भाव में संचरण कर रहे हैं और 10 अगस्त बाद मंगलदेव लगन भाव में वृषभ राशि से संचरण करेंगे। मंगलदेव की द्वादश और लगन भाव की उपस्थिति थोड़ा सा सावधानी का संकेत दे रही है। क्या? वाणी पर संयम चाहिए, वाणी पर मिठास चाहिए, अनर्गल बयानबाजी नहीं चाहिए, आक्रामकता नहीं चाहिए, क्रोध नहीं चाहिए। इससे कारोबारी, सामाजिक और पारिवारिक माहौल खराब हो सकता है और पारिवारिक सदस्यों पर बेवजह दबाव नहीं बनाए, अमर्यादित भाषा से विवाद उत्पन्न होंगे, बस इस बात का ध्यान रखें। किसी भी बाहरी व्यक्ति की सुनी सुनाई बातों को लेकर परिवार में कलह की संभावना ये मंगलदेव करते हैं, इससे बचना बहुत जरूरी। जीवन साथी के प्रति उपेक्षा का भाव संबंधों में दूरियां लाएगी और साझेदारी के कारों में सावधानी बरतना बहुत जरूरी। ऐसा कोई काम नहीं करे जिसमें आपको समाज में नीचे देखना पड़े, ये मंगलदेव के गुण है। लेकिन वृषभ राशि वालों को बृहस्पति देव अष्टमेश और एकादशेश होकर स्वराशि मीन में, मीन में ग्यारहवें भाव में संचरण करेंगे। अष्टम और ग्यारहवें भाव के स्वामी होकर ग्यारहवें भाव में संचरण करेंगे और वक्री अवस्था और वक्री अवस्था में शुभ बैठे हैं तो चेष्टा बल अच्छा होगा, तो कैरियर के विकास के लिए एक आशाजनक समय होगा। इस समय आपकी हर क्षेत्र में प्रगति होगी, सामाजिक और आर्थिक मामलों, मामलों में प्रगति आएगी, आकस्मिक धन लाभ मिलेगा। अभिनय और संगीत उद्योग में अपना कैरियर बनाने वालों के लिए, अभिनेताओं के लिए, संगीतकारों के लिए अगस्त का महीना शुभ परिणाम का संकेत दे रहा है। संतान संबंधी परेशानी में कमी आएगी और संतान का सहयोग मनोबल बढ़ाएगा। वृषभ राशि वालों को शनिदेव नवमेश और दसमेश होकर माह के पर्यंत नवम भाव स्वराशि मकर से संचरण करें। भाग्य स्थान, कैरियर, कारोबार, नौकरी में सफलता के लिए भाग्य आपको आपके पक्ष में रहेगा। गति धीमी जरूर है, लेकिन जो भी होगा वो अद्भुत होगा। बस धैर्य और संयम से काम करें। धीमा जरूर है लेकिन है बड़ा कल्याणकारी समय। और थोड़ा सा धैर्य और संयम रखेंगे तो जो अवरोध है वो नहीं होंगे। अवरोधों को पार करने में आप सक्षम रहेंगे और जल्दबाजी रहेगी तो फिर थोड़ा सा अवरोध हो सकता है। इसलिए धैर्य और सब्र का साथ नहीं छोड़िएगा। वृषभ राशि वालों के लिए अब मैं विस्तार से चर्चा करने जा रहा हूं कि कामकाज, व्यवसाय, नौकरी, धन, युवा, शिक्षा, परिवार, स्वास्थ्य कैसा रहेगा, पूर्ण विस्तार। तो सबसे पहले मैं युवा और विद्यार्थियों की बात करूंगा, शिक्षा और कैरियर की। वृषभ राशि वालों के लिए अगस्त के महीने में ग्यारहवें भाव में स्वराशि मीन में संचरण कर रहे बृहस्पति की सप्तम पूर्ण दृष्टि पंचम भाव में, बृहस्पति वक्री अवस्था और चेष्टा बल बहुत जबरदस्त है। तो विद्यार्थी और युवाओं को कैरियर, कारोबार, नौकरी, शिक्षा के क्षेत्र में मनोनुकूल सफलता का संकेत नजर आ रहा है, लाभ मिलेगा। व्यर्थ के कठिन परिश्रम, भाग दौड़, संघर्ष से पीछा छूटेगा। शिक्षा और कैरियर में मनोनुकूल परिणामों के साथ साथ परिवार का पूर्ण साथ मिलेगा, वर्चस्व बढ़ेगा, कैरियर के एक से अधिक दरवाजे खुलेंगे और लाभ मार्ग प्रशस्त होगा। प्रतियोगी परीक्षाओं में मनोनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे, लेकिन संगत को ठीक रखना बहुत जरूरी। गलत संगत के कारण परिणाम प्रतिकूल हो सकते हैं, मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है। इस बात को संगत सही होनी चाहिए इस महीने। 17 अगस्त 2022 से पंचम भाव के स्वामी बुध का सूर्य के साथ बुध आदित्य योग में संचरण शिक्षा के क्षेत्र में बेहतर प्रदर्शन, कैरियर के क्षेत्र में बेहतर प्रदर्शन का अवसर दे रहा है। उच्च शिक्षा में मेडिकल, लॉ, इंजीनियर, अकाउंट के क्षेत्र में विद्यार्थियों को पूर्ण सफलता मिलेगी। यदि आप सीए के एग्जाम दे रहे हैं तो खुशखबरी का संकेत है। आईटी के क्षेत्र में विद्यार्थियों और युवाओं के लिए लाभ का संकेत नजर आ रहा है। बस थोड़ा सा खर्चों पर काबू रखें, माँ बाप की आज्ञा का पालन करें। व्यर्थ का भटकाव सफलता में बाधक हो सकता है। निजी संबंधों में पारदर्शिता और पवित्रता बहुत जरूरी है, इस बात पे ध्यान दीजिए। अब मैं बात करूंगा कारोबार, कामकाज, नौकरी और आर्थिक दृष्टिकोण। वृषभ राशि वालों के लिए लाभ भाव में स्वराशि मीन में बृहस्पति देव का संचरण और नवम और दसम भाव के स्वामी शनिदेव स्वराशि मकर में वक्री अवस्था में भाग्य स्थान यानी नवम भाव में संचरण करें तो अगस्त का महीना कारोबार, नौकरी, आर्थिक दृष्टिकोण से अच्छी सफलता का संकेत दे रहा है। रुके हुए काम बनेंगे, राजनीतिक सफलता जबरदस्त रहेगी, किया गया पूंजी निवेश शुभ फल प्रदान करेगा। आय के दृष्टिकोण से अच्छे संकेत नजर आ रहे हैं। यदि आप नौकरी में हैं तो आपका मनोनुकूल प्रमोशन या स्थान परिवर्तन का आपको मौका मिलेगा। नए रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे और कैरियर संबंधी समस्याओं का निवारण होगा। नौकरी वालों के लिए अगस्त के महीने आरंभ में कैरियर के दृष्टिकोण से अच्छा संकेत मिलेगा। कार्य में मन लगेगा, कार्य क्षमता में वृद्धि होगी, कार्य की गुणवत्ता की बढ़ोतरी होगी और गुणवत्ता बनने से उन्नति के अवसर बढ़ेंगे। मनोनुकूल प्रमोशन, धन लाभ और नई जिम्मेदारी की संभावना नजर आ रही। बारहवें भाव में मेष राशि में मंगल देव के साथ राहु देव का संचरण इस बात का संकेत दे रहा है कि व्यवसाय में मेडिकल, कंस्ट्रक्शन, लोहा, कृषि का क्षेत्र, मैन्युफैक्चरिंग, एक्सपोर्ट, इंपोर्ट, इस सब कामों में देश विदेश से कोई संबंध है या अपनी जन्मभूमि से दूर कोई व्यवसाय है तो अद्भुत लाभ और सफलता का संकेत नजर आए। अकस्मात धन लाभ होगा देश विदेश। चिकित्सा के क्षेत्र से जुड़े व्यवसाय को पूर्ण लाभ का संकेत नजर आ रहा है। महीने के उत्तरार्ध में सूर्यदेव के साथ बुध देव का संचरण चतुर्थ भाव में रहेगा। माता पिता से धन लाभ की प्राप्ति होगी और पैतृक संपत्ति की प्राप्ति के प्रबल योग है। परंतु इस समय सरकारी संस्थाओं के नियमों की अवहेलना न करें, कानून के दायरे में रह के काम करें, अन्यथा नुकसान भी हो सकता है। कार्य के प्रति सुस्ती, ढीलापन, आलस्य आपको नुकसान दे सकता है। इसलिए हर समय सतर्क, चौकस और साहसी बनकर आगे बढ़ेंगे, सफलता आपका दामन चूमेगी। हाँ, एक बात अवश्य कहना चाहता हूं, साझेदारों और कर्मचारियों पर अंधा विश्वास नहीं करें। साथ ही कार्यों के प्रति लापरवाही मोटा नुकसान दे सकते, इससे बचिएगा। अब मैं पारिवारिक और सामाजिक दृष्टिकोण पर आ रहा हूं। वृषभ राशि वालों के सामाजिक और पारिवारिक दृष्टिकोण से अगस्त का महीना शुभ रहेगा। कुटुंब भाव के स्वामी बुधदेव चतुर्थ भाव यानी सुख भाव से संचरण करें। सत्रह अगस्त से सूर्य के साथ बुधादित्य योग बनाएंगे, यानी पारिवारिक सुख में वृद्धि होगी, पारिवारिक परेशानी में कमी आएगी और पैतृक संपत्ति के मसले निपटेंगे। समाज में एक अलग तरह का रुतबा आपका रहेगा, सेवा में रुचि बढ़ेगी, सभा और सोसाइटी में जाने का मौका मिलेगा जहां आप अपनी बात रखेंगे और समाज में आपका अपना एक स्थान बनेगा। आपकी कार्यशैली, परिवार के प्रति आपकी लगन, मेहनत, उनकी आवश्यकताओं पर ध्यान देने की वजह से पारिवारिक वर्चस्व में वृद्धि होगी और परिवार में आपका मान सम्मान, परिवार वाले लोग आपके जो सामर्थ्य को स्वीकार करेंगे। सूर्यदेव और बुधदेव का चतुर्भाव में संचरण, छोटे भाई बहनों को सफलता मिलेगी और छोटे भाई बहनों का सहयोग भी अच्छा रहेगा। अपनों के साथ घूमने फिरने का अवसर मिलेगा और पारिवारिक जीवन में खुशियों से भरा रहेगा और दाम्पत्य सुख में वृद्धि होगी। परिवार में किसी सदस्य की सफलता के कारण पूरे परिवार में वातावरण खुशियों से भरा रहेगा। इस महीने बहुत सी मनोआवश्यकता की पूर्ति होगी और कोई शुभ समाचार भी मिल सकता है। एक बात का ध्यान देना होगा, इस महीने अत्यधिक आत्मविश्वास और अपनों के साथ दगा, जो आदमी जीवन भर आपके साथ ईमानदारी से रहा हो, आप अपने स्वार्थ के लिए यदि इस आदमी को दगा देते हो और आप अपने ही स्वार्थ पे ध्यान देते हो तो आपको समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि ऐसे साथी आपके हाथ से बाहर निकल जाएंगे। और एक भावों में बहकर निर्णय लेना पारिवारिक समस्याओं का संकेत दे रहा है। बहुत जरूरी है नीतिगत नियमों का पालन करना, बहुत जरूरी है स्वविवेक से कार्य करें, कानों के कच्चे नहीं रहे, सुनी सुनाई बातों पर विश्वास नहीं करें। भाइयों, रिश्तेदारों, पारिवारिक सदस्यों के विरुद्ध कोई आपके कान भरता है, आपको ऐसी अवस्था में अपने विवेक से काम करना है और सुनी सुनाई बातों पर ध्यान है। कौवा कान लेके चला गया, जरा एक बार अपने काव को, कान को चेक कर लेना, आप इस कारण आपको मोटा नुकसान हो सकता है। बाकी पारिवारिक स्थिति अनुकूल है। अब मैं आपके स्वास्थ्य पे आ रहा हूं। वृषभ राशि वालों के लिए अगस्त महीने में स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से अनुकूलता का संकेत नजर नहीं आ रहा है। स्वास्थ्य को लेकर सावधानी अपेक्षित है। अनावश्यक स्वास्थ्य संबंधी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। सर्दी, जुकाम, खांसी, सिरदर्द, माइग्रेशन, डिप्रेशन जैसी बीमारी आपके आसपास रह सकती है, इससे बचकर रहना होगा, वरना चिकित्सा का खर्च बढ़ जाएगा। छोटी मोटी बीमारी में तुरंत चिकित्सा का सहारा लीजिए, खान पान में सुधार करिए, प्रकृति से जुड़ने का प्रयास करिए, सुबह सुबह उठिए, मॉर्निंग वॉक करिए, हल्का भोजन करिए, ज़्यादा मिर्च मसाला का सेवन नहीं करें और खान पान में शुद्धा रखें। मांस और मदिरा से दूर रहेंगे तो अच्छा रहेगा। क्या उपाय करें? व्यवसाय, कैरियर, परिवार, नौकरी की तकलीफ, तो क्या उपाय करें? इस महीने हर रोज नित्य कर्म स्नान उपरांत भगवान सूर्य को जल देने के बाद भगवान शिव के शिवलिंग पर मीठा जल चढ़ाएगा।
मीठा जल यानी कच्चा दूध, उसमें थोड़ी सी मिश्री और गंगा जल मिलाकर चढ़ाना। श्रावण का महीना हर रोज प्रातःकाल सूर्य उदय से पूर्व चढ़ा के देखेगा, कष्ट मिट जाएगा। कैरियर, कारोबार, नौकरी में कहीं उठापटक है तो दो किलो आटू आलू, दो किलो आलू शुक्रवार को काटिए, हल्दी में डुबो दीजिए और गाय को खिला दीजिएगा। ये अद्भुत उपाय है कैरियर, कारोबार में सफलता पाने के लिए। फिर दर्शकों और मित्रों साथियों, 27 अगस्त 2022 शनि अमावस्या महोत्सव, श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत है। करिए शनि भगवान के दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, कष्ट और परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। फिर दर्शकों और मित्रों साथियों, मेरे आराध्य का दिन है और असोला फतेहपुर बेरी दिल्ली के इस अद्भुत नगरी में शनिदेव का ये अद्भुत तीर्थ स्थान है। खाली दर्शन कर लेंगे तो समस्या का समाधान हो जाएगा। मैं Daati Maharaj शनि अमावस्या के पावन पर्व पर एनसीआर और दिल्ली के सभी सभी शनि भक्त और राष्ट्र के सभी शनि भक्तों को श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आमंत्रित कर रहा हूं। करिए दर्शन का आपका कल्याण हो। 27 अगस्त को शनि अमावस्या का पावन पर्व और जो उपाय बताना जा रहा हूं वृषभ राशि वालों के लिए धन के दरवाजे खोलेंगे। वृषभ राशि वालों, शनि अमावस्या के पावन पर्व पर त्रयोदशी, चतुर्दशी और अमावस्या यानी दो दिन पहले से दूध और चावल की खीर बनाइए और गरीब और जरूरतमंद कंजकों को, जिनकी उम्र 9 वर्ष की कम है, उन कन्याओं को अपने हाथ से खीर का भोजन कराइए। त्रयोदशी को कराई, चतुर्दशी को कराई और अमावस्या को कराई। भोजन प्रातःकाल साढ़े सात से नौ बजे के बीच में कराएंगे तो अच्छा रहेगा। भोजन के बाद श्रद्धानुसार दक्षिणा और कंजकों को श्वेत वस्त्र का दान करना बड़ा लाभकारी है। त्रयोदशी से लेकर अमावस्या तक अपने घर में चौमुखा सरसों का तेल का दीपक जलाइए और हर रोज 108 बार मंगलकारी शनि मंत्र नीलांजनम समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छाया मार्तम शंभूतम तम नमामि शनैश्चरम, ये मंगलकारी शनि मंत्र हर रोज सुबह और शाम, सुबह सूर्योदय से पहले और शाम सूर्यास्त के बाद इस मंत्र का जाप करिएगा, आपका कल्याण होगा। शनि अमावस्या के पावन पर्व पर शनि देव के मंदिर में जाकर तेलाभिषेक करना बहुत अद्भुत लाभ देगा, यह आपके लिए बड़ा कल्याणकारी रहेगा। वृषभ राशि वालों, शनि अमावस्या के पावन पर्व के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत शनिदेव का श्रद्धापूर्वक पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प और अक्षत चढ़ाएं, तेल का दीपक जलाएं। शनि मृत्युंजय स्त्रोत, ये W W dot Shanidham dot in dot O R G dot com ये मेरी वेबसाइट है, उस पर जाएंगे तो आपको मिल जाएगा। और ओम शम अघोक्षाय नमः। मित्रों, कैरियर, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय में यदि कहीं परेशानी है, शनिदेव का ये अमोघ मंत्र है ओम शम अघोक्षाय नमः। इस मंत्र का शनि अमावस्या के पावन पर्व के दिन और उससे दो दिन पहले रात्रि में 9 बजे से लेकर 12 बजे के बीच में 11 माला रोज जाप करते हैं और हर रोज तीन दिन सुबह सुबह दूध और चावल की खीर बनाकर कन्याओं को खिलाते हैं, कैरियर, कारोबार, नौकरी, भविष्य में सफलता मिलेगी, शनिदेव की कृपा बरसेगी और शनिदेव की दया से आपका जीवन खुशियों से भरा रहेगा। नमो नारायण। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये पूरा राशिफल नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा आकलन था। न विवाद, न तर्क, न भय, न भ्रम, न भ्रांति। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपके पास था, आपके पास है और आपके पास रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। फिर दर्शकों, इंसान हूँ, मनुष्य हूँ, काम कर रहा हूँ, काम करते हुए कोई भूल हो जाती है तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा प्रार्थी हूँ। आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि Daati Maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए, जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है Daati Maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें Daati Maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि Daati Maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, तो नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।